सभी बच्चों को मेरा नमस्कार। आज class ninth NCERT exercise 2.3 mathematics remainder theorem शेषफल प्रमेय का कंसेप्ट है, ज़रा समझने की कोशिश करिएगा। देखिए, <clears throat> अगर हम आपसे कहें कि, अ, यहाँ पर एक बहुपद ले लें पी एक्स पॉलिनोमियल और उसको हम किसी दूसरे से डिवाइड करें, मान लिया हम डिवाइड कर रहे हैं, उसका नाम ले लीजिए x माइनस ए, उससे आप इसको डिवाइड करें तो कुछ आंसर आएगा ना। वो आंसर जो आया वो क्या है, क्यू एक्स, और यहाँ जो बचेगा उसको रिमाइंडर कहते हैं आर एक्स। इसको आप जानते हैं ये डिवाइज़र है, ठीक है, डिविडेंड है, क्वोशेंट है, रिमाइंडर है, भाज्य है, भाजक है, भागफल है और शेषफल है। तो एक नियम आप जानते हैं कि इसका इसका मल्टीप्लाई कर दो, मतलब x माइनस ए से मल्टीप्लाई किसका कर दो, क्यू एक्स का, और इसमें आर एक्स प्लस कर दो, तो जो वैल्यू आएगी वो पी एक्स के इक्वल होगी। ये आप पढ़ चुके हैं बहुत पहले से भी, ठीक है। जैसे मान लिया आपने 5 को डिवाइड किया 2 से, टू फाइव टू फोर जा, सॉरी क्या लिख रहा हूँ, टू टू जार फोर वन, तो अगर 2 का मल्टीप्लाई 2 से कर दो 4 आएगा, 4 में 1 प्लस कर दो 5 आएगा, देखो इसके इक्वल आ रहा नहीं आ रहा है, तो ये कॉन्सेप्ट होता है, ठीक है। शेषफल प्रमेय का मतलब क्या होता है, नाम से लग रहा है कि भाई कोई चीज़ से डिवाइड करो और कुछ शेषफल मिल जाए। हम जरा एक डिवाइड आपको सिखाने की कोशिश करते हैं और उससे शेषफल बोले तो रिमाइंडर निकालने की कोशिश करते हैं, ठीक है। ये मैं NCERT का एग्जाम्पल उठाता हूँ, ये NCERT का कोई एक एग्जाम्पल ले लो, जैसे मैं एग्जाम्पल नंबर 6 ले लेता हूँ। जैसे मैं NCERT का एग्जाम्पल लेता हूँ, पहले एग्जाम्पल 6 लेता हूँ। एक पॉलिनॉमियल गिवन है P X is equal to x plus three x square minus one, x plus three x square minus one. जब भी कोई भी पॉलिनॉमियल, कोई भी बहुपद लिखा जाएगा तो सबसे पहले समझ लीजिए कि उसको स्टैंडर्ड ऑर्डर में लिखेंगे, मतलब सबसे बड़ी पावर, उसे कम पावर, उसे कम पावर। मतलब इसको लिखा जाएगा तो पहले थ्री एक्स स्क्वायर, फिर एक्स, फिर माइनस वन, साइन वही रहेगा, ये प्लस का है, ये भी प्लस का है, लेकिन थोड़ा ऑर्डर से लिखा जाएगा। और दूसरा जिससे डिवाइड कर रहे हो उसका नाम दे दो जी एक्स, कुछ भी लिख दो।
X का ये फंक्शन है, x इसका चर है, x इसका वेरिएबल है, इसलिए x के टर्म में लिखा गया है। और ये है आपका वन प्लस एक्स, या इसको क्या लिख देंगे हम, x प्लस वन। और आपसे कहा गया है कि इससे इसको डिवाइड करो, इससे इसको भाग करो, और जो रिमाइंडर आवे, जो शेष फल आवे वो निकालो। तो ध्यान से समझिएगा, मैंने जैसे डिवाइड किया जाता है ना वैसे डिवाइड करने की कोशिश की, कोशिश नहीं की, डिवाइड किया। कोशिश क्यों करेंगे? अब देखो जरा सावधान, डिवाइड का मेथड भी हम बता देते हैं। तरीका क्या है, सबसे पहले थ्री एक्स स्क्वायर जो भी है बिस्कुट इसके नीचे थ्री एक्स स्क्वायर आना चाहिए, ठीक। जितने बार इधर ले जाओगे उसका इससे मल्टीप्लाई करोगे, ठीक है, ध्यान समझिएगा, जितने बार यहाँ ले जाओगे उसका इससे मल्टीप्लाई करोगे, गुणा करोगे ना। यहाँ पर x है, x में किससे मल्टीप्लाई करें, x में किससे मल्टीप्लाई करें कि थ्री एक्स स्क्वायर आ जाए। तो आप कहेंगे भैया थ्री एक्स से मल्टीप्लाई कर दो तो थ्री एक्स इंटू एक्स क्या हो जाएगा, थ्री एक्स स्क्वायर। तो हम कितनी बार ले जाएंगे इसको, थ्री एक्स बार ले जाएंगे। अब थ्री एक्स का मल्टीप्लाई मैंने एक्स से किया तो क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा three x square. Three x का मल्टीप्लाई प्लस वन से किया, क्या आ जाएगा, प्लस का थ्री एक्स, ठीक है। इसके बाद क्या करते हैं, दोनों को माइनस किया जाता है, याद है ना, दोनों को सब्ट्रैक्ट किया जाता है। ये डिवाइड का नियम आपको मालूम होना चाहिए। और माइनस करते वक्त इनके साइन बदल जाते हैं, इसलिए जो साइन इसका होता है वही साइन नीचे लाया जाता है। ये कैंसिल हो गया। अब देखो यहाँ क्या बचेगा, ये प्लस का एक्स है, ये माइनस का थ्री एक्स है, तो क्या बचेगा, माइनस का टू एक्स माइनस का वन। अब क्या चाहिए आपको, अब इसके नीचे सेम चीज नीचे आनी चाहिए, माइनस टू एक्स के नीचे माइनस का टू एक्स आना चाहिए। देखो ध्यान से, यहाँ पर एक्स है ना, इसमें किससे मल्टीप्लाई कर दें कि यहाँ माइनस टू एक्स आ जाए। तो आप कहेंगे अगर माइनस टू से मल्टीप्लाई कर दोगे तो माइनस का टू एक्स आ जाएगा। देखो मल्टीप्लाई चूंकि हिंदी इंग्लिश वाले सब जानते हैं इसलिए हम ज़्यादा अंग्रेजी नहीं बोल रहे हैं। तो ये कितने बार ले जाओगे इसमें, माइनस टू बार। इसका इससे मल्टीप्लाई करो तो माइनस का टू एक्स और माइनस का टू का जब प्लस वन से मल्टीप्लाई होगा तो मल्टीप्लाई मतलब गुणा, फिर ये चिन्ह बदल देते हैं, प्लस प्लस ये कट जाएगा तो वन बचा। ये रिमाइंडर कितना बचा, ये रिमाइंडर वन बचा, यानी ये शेषफल कितना बचा, वन बचा, ठीक है। तो रिमाइंडर निकालने का एक तरीका क्या हो गया कि भाई इसको डिवाइड करो जैसे किया जाता है और ये वन बच जाए। तरीका ये हो आना चाहिए, नहीं आएगा तो आगे दिक्कत आएगी। लेकिन अगर मान लिया कोई और तरीका नहीं हो सकता है क्या, तो एक और तरीका निकालते हैं, पहले इसे नोट करिए फिर अगला तरीका हम नोट करते हैं, ठीक है, ओके। देखो अगला तरीका क्या है, सेकेंड मेथड, कि हम चाहते हैं डिवाइड ना करना पड़े, इसको भाग ना करना पड़े और रिमाइंडर निकल आए। तो देखिए इसका तरीका क्या होता है, इसको जो हमने निकाला इसको वन मान लीजिए और जिससे डिवाइड करना है उसको टू मान लीजिए, मानिए या ना मानिए उसकी कोई मतलब नहीं है। देखो ध्यान से, सावधान, किससे डिवाइड करना है, एक्स प्लस वन को। तो आप क्या करेंगे, आप लिखेंगे पुटिंग x plus one is equal to zero, तो x का मान क्या आएगा, माइनस वन। यानी कि आप कहेंगे x प्लस वन बराबर जीरो या x is equal to minus one कहाँ रखेंगे, समीकरण एक में रखने पर, एक में रखने पर, putting this in equation one. Equation न कहें, एक्सप्रेशन वन कहें आप, ठीक है। आप समीकरण न करें, बहुपद कहें इसको, क्योंकि ये समीकरण नहीं है। रखो जरा, यहां माइनस वन रखने जा रहे हैं तो यहां पर तो इसका नाम क्या आ जाएगा, पी माइनस वन। यहां रखो जरा, थ्री इंटू माइनस वन का square plus minus one minus one. जरा ब्रैकेट खोलते हैं, सावधान। जब माइनस वन का स्क्वायर करोगे तो क्या आएगा, minus one into minus one. भाई स्क्वायर कैसे करते हैं, इसको दो बार मल्टीप्लाई करोगे ना, तीन बार होता तो तीन बार मल्टीप्लाई करते, फिलहाल दो बार करेंगे। और मल्टीप्लाई का रूल क्या होता है कि सेम साइन का अगर दो बार मल्टीप्लाई करते हो तो प्लस आता है, तो वैल्यू कितनी आएगी, प्लस। तो प्लस वन थ्री से मल्टीप्लाई करोगे थ्री आएगा, ये माइनस वन माइनस वन तो आ गया थ्री माइनस टू, देखो वन आ गया। तो ये तरीका भी रिमाइंडर निकालने का है, समझ में आ गई बात। यानी कि आप सिंपली डिवाइड करें जो अभी इसके पहले किया था, या वैल्यू रख दें। तो आप कहेंगे दोनों में से कौन सा बढ़िया तरीका, तो ये सबसे अच्छा तरीका है, लेकिन डिवाइड करना तब भी आना चाहिए, ठीक है। अच्छा, इसे नोट करें, फिर एक बढ़िया सी बात समझें, वो बढ़िया सी बात बहुत ज़रूरी है समझने वाली, ठीक है। देखो ध्यान से, जैसे मैं आपसे कहूँ, मैं आपसे कहूँ कि फाइव को थोड़ा बड़ी संख्या ले लेते हैं, मैं आपको कहूँ पंद्रह को दो से डिवाइड करो तो आप कहेंगे टू सेवन जा पंद्रह, चौदह और वन आ गया, रिमाइंडर कितना आया वन, शेषफल कितना आया वन, यानी ये जीरो के बराबर नहीं आया। अगर हम कहें सोलह को टू से डिवाइड करो तो आप कहेंगे टू एट जा सिक्सटीन और यहाँ रिमाइंडर कितना आया जीरो, शेषफल कितना आया जीरो। क्या बता सकते हैं यहाँ पर रिमाइंडर जीरो क्यों आया, यहाँ रिमाइंडर जीरो क्यों नहीं आया? अब आप कहेंगे भाई सिंपल सा लॉजिक है भाई, यही पूरा पूरा कट गया ये नहीं कटा, ऐसा लिखेंगे मैथमेटिक्स में नहीं। आप कहेंगे सुनिए ध्यान से, चूंकि टू जो है ना वो सिक्सटीन का एक फैक्टर है, एक गुणनखंड है, इसलिए रिमाइंडर जीरो आ गया। जरा ध्यान से समझिएगा, टू इसका फैक्टर है, इसका गुणनखंड है, इसलिए रिमाइंडर जीरो आया, शेषफल जीरो आया। तो यानी अगर आपको बीजगणित में अलजेब्रा में किसी को डिवाइड करना हो और आपको ये बताना हो कि इसका फैक्टर है कि नहीं है, तो आप सिंपली रिमाइंडर निकालो, शेषफल निकालो। अगर शेषफल जीरो आता है तो उसका फैक्टर है, नहीं आता है तो नहीं है, ठीक है। तो ये कंसेप्ट तो समझ में आ गया होगा। अब इसी कंसेप्ट को लेकर के हम आपकी EXERCISE 2.3 बताने जा रहे हैं। सावधान, देखिए इसको, देखिए <coughs> पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है, कह रहा है कि find the remainder when x cube plus three x square plus three x plus one is divided by this following terms. <coughs> क्या कह रहा है कि एक बहुपद है, इसको ये नीचे कुछ टर्म्स दिए हैं, उनसे डिवाइड करने पर रिमाइंडर कितना आएगा, शेषफल कितना आएगा, शेषफल ज्ञात करिए। तरीका क्या होता है, देखो ये पहला है, इससे डिवाइड करना है आपको, इसका कोई नाम दे दो, इसका नाम दे दो क्यू एक्स, कुछ नाम देना पड़ेगा ना, तो देना हो दो, ना देना हो ना दो, इसको दे दो क्यू एक्स, सबको क्यू एक्स मान लेंगे, is equal to x plus one, इसे डिवाइड करना है। तरीका तो यह है डिवाइड करो, भाग करो इसको जैसे अभी हमने किया था। लेकिन दूसरा तरीका क्या है, देखो लैंग्वेज एक में लिख रहा हूं मैं, सबकी लैंग्वेज सेम होगी, सबकी भाषा एक होगी, तो आप क्या लिखेंगे, putting x plus one is equal to zero, x is equal to minus one in polynomial one. एक में लिख रहा हूं, ध्यान रखिएगा, सब में आप लिखेंगे, मतलब हिंदी में क्या लिखेंगे कि x प्लस वन बराबर zero, x is equal to minus one, बहुपद एक में रखने पर, बहुपद एक में रखने पर रख दीजिए, यहां रखेंगे ना। अब ये तो आपने उसका नाम दिया है, जैसे नहीं अब कोई क्लास में है तो कहें विवेक हैं, कोई कहता आदर्श हैं, कोई कहता कुछ है, कोई कहता सीटू पाल हैं, तो वो ऐसे नाम दिया है हमने। तो ये तो हो जाएगा p माइनस वन, यहाँ रखो जरा, minus one to power three plus three into minus one to power two plus three into minus one plus one. अब कैलकुलेशन देखिए, minus one to power three का मतलब क्या होता है, माइनस वन को तीन बार मल्टीप्लाई करोगे ना, मतलब minus one into minus one into minus one. और साइन का मल्टीप्लाई करने का तरीका क्या होता है, सेम साइन का मल्टीप्लाई अगर करते हो सेम साइन से तो प्लस आता है, तो इसका इससे मल्टीप्लाई करोगे प्लस, और प्लस का करोगे माइनस से तो माइनस, तो आंसर में क्या आएगा, माइनस वन। यहाँ देखो माइनस वन का स्क्वायर करोगे, दो बार कर रहे हो ना, तो दो बार मल्टीप्लाई करो कितना आएगा, प्लस वन, और प्लस वन का थ्री से मल्टीप्लाई करोगे तो प्लस का थ्री आएगा, प्लस का थ्री आएगा, माइनस का वन इंटू प्लस का थ्री, माइनस का थ्री आएगा, प्लस का वन आएगा। अब देखो minus one plus one zero, plus three minus three zero, value क्या आ गई जीरो, तो यही आपका रिमाइंडर आ गया। रिमाइंडर क्या आ गया, यहाँ लिख देंगे remainder is equal to zero, या शेषफल कितना आ गया जीरो। समझ में आ गई बात। अब एक बढ़िया सी बात, हमने आपसे रिमाइंडर नहीं पूछा, हमने आपसे शेषफल नहीं पूछा, बोले नहीं पूछा तो हमने ऐसे लगाया नहीं, लेकिन लगाना पड़ेगा। हमने आपसे कहा कि ये दिखाओ कि x प्लस वन इसका फैक्टर है, गुणनखंड है, दिखाओ।
तो किसी को फैक्टर दिखाने का तरीका क्या होता है? अभी हमने क्या कहा कि भाई रिमाइंडर निकाल दो, अगर रिमाइंडर जीरो आता है तो उसका फैक्टर है, नहीं तो फैक्टर नहीं है। तो आप सिंपल सी बात है, देखो रिमाइंडर क्या आ गया, जीरो। तो इसका मतलब एक चीज और सिद्ध हो गई कि x प्लस वन इसका एक गुणनखंड है, x प्लस वन इसका एक फैक्टर है। मतलब हमसे फैक्टर नहीं पूछा, लेकिन अगर वो फैक्टर पूछता कि है कि नहीं है, तो आप सिंपली यही इसी तरीके से रिमाइंडर निकालेंगे, और अगर वो वैल्यू जीरो आती है तो ये वाला जो टर्म है वो इसका फैक्टर है, इसका गुणनखंड है, नहीं तो नहीं है। तरीका समझ में आ गया। तो इसी तरीके से सब में रखेंगे, ये लैंग्वेज सब में नहीं लिखेंगे, ठीक, बस ये वैल्यू रखेंगे जीरो जो भी आएगी, और यहाँ डायरेक्ट आंसर निकालेंगे। अब सेकेंड पार्ट देखिए, सेकेंड पार्ट भी कह रहे हैं भाई x माइनस हाफ से डिवाइड करो। तो क्या तरीका हमने बताया कि आप x माइनस हाफ को क्या कर दो, जीरो, और x का मान कहाँ रख दो, कितना आएगा वन बाई टू, कहाँ रख दो उठा करके, बहुपद एक में रख दो, पॉलिनॉमियल वन में रख दो, लैंग्वेज लिख चुके हैं पहले से, तो यहाँ लिखेंगे पी वन बाई टू। अब ज़रा यहाँ देखिएगा, यहाँ रखोगे तो वन बाई टू का whole cube plus three into one by two का whole square plus three into one by two plus one. देखिए इसका तरीका मालूम है ना, one by two whole cube बोले तो one by two into one by two into one by two, Hindi में भी एक बटे दो कहते हैं, इतना आपको मालूम है, वन बाई टू कहा जाता है। मल्टीप्लाई करने का तरीका क्या होता है गुणा का, ऊपर ऊपर का मल्टीप्लाई होता है, one into one into one, एक एकम एक एकम एक, दो दूनी चार दूनी आठ, क्या आएगा ये one by eight plus three into ये कितना आएगा one by four plus three into one by two plus one, ये क्या आएगा, यह आएगा one by eight plus three by four plus three by two plus one. तरीका क्या है, इसका एलसीएम लघुत्तम आप जानते हैं एट होता है, इसको हल करना आप सीख चुके हैं बचपन से। इसको इसे डिवाइड करते हैं, आठ इक्कम आठ, एट वन जा एट, एक बार जाएगा, फिर जितने बार जाता है उसको यहाँ से मल्टीप्लाई करते हैं तो वन आएगा। फोर से डिवाइड करो कितनी बार जाएगा, फोर टू जा एट, चार दूनी आठ, दो बार गया, दो का तीन से मल्टीप्लाई करोगे सिक्स आएगा। दो से आठ को डिवाइड करो चार बार जाएगा, चार को तीन से करोगे बारह आएगा। यहाँ बटे एक है ना, एक को आठ से करोगे तो आठ बार जाएगा, वो आठ ही कम आठ आएगा। इसको कैलकुलेट करो, बारह आठ बीस, छः छब्बीस सत्ताईस, सत्ताईस बटे आठ आएगा। अगर हमसे ये पूछते कि बताओ ये इसका फैक्टर है कि नहीं है, नहीं है, क्यों? क्योंकि रिमाइंडर जीरो नहीं है, पूछते तो, अदरवाइज हम नहीं बताएंगे। तो ये है आपका सेकेंड पार्ट। देखिए थर्ड पार्ट में किससे डिवाइड करना है, एक्स से डिवाइड करना है। तो अभी हमने क्या बताया कि एक्स की वैल्यू क्या रख देंगे, जीरो रख दीजिए, कहाँ पर, उस वन में रख दीजिएगा, लैंग्वेज लिख लीजिएगा सब में। तो ये क्या हो जाएगा, पी जीरो। देखो जब एक्स रखो जीरो तो ये आएगा जीरो का क्यूब प्लस थ्री इंटू जीरो का square plus three into zero plus one. अब ये सब जीरो हो जाएंगे तो आंसर क्या आएगा, वन। इसका रिमाइंडर क्या आ गया, वन। शेषफल कितना आया, वन। तरीका समझ में आ गया, आ ही गया होगा, नोट करिए।
देखिए फोर्थ पार्ट क्या कह रहा है, ये कह रहा है कि भाई x प्लस पाई से डिवाइड करिए, तो x प्लस पाई को क्या लिखोगे, जीरो, तो x का मान क्या आएगा, माइनस पाई आ जाएगा, माइनस पाई आएगा ना। रखो यहाँ पर p minus pi is equal to क्या हो जाएगा, माइनस पाई की power three plus three into minus pi की power two plus three into minus pi plus one. Pi के बारे में आप जानते हैं भाई, याद है ना, जब आपने एरिया ऑफ ट्रायंगल सर्कल पढ़ा होगा, वृत्त का क्षेत्रफल, तो वहाँ पाई आर स्क्वायर था जिसकी वैल्यू बाईस बटे सात थी, वही पाई है ये। देखो जब पाई को तीन बार करोगे मल्टीप्लाई तो माइनस में आंसर आएगा ना, minus into minus into minus तीन बार, तो माइनस का पाई क्यूब आएगा, ये पाई स्क्वायर प्लस होगा तो प्लस का थ्री पाई स्क्वायर आएगा, माइनस का थ्री पाई आएगा, प्लस का वन आएगा। तो ये आपका फोर्थ पार्ट हो गया, ठीक है, नोट करें इसको। अब अगले में आपसे कह रहा कि भाई फाइव प्लस टू एक्स से डिवाइड करो, तो उसके लिए क्या करेंगे, वही तरीका आपका घिसा पिटा, फाइव प्लस टू एक्स को क्या रखेंगे, ज़ीरो। यहाँ से एक्स का मान निकालिए, देखो तो एक्स का मान निकालोगे तो एक्स लिखोगे, इसका टू लिखोगे और फाइव को उधर ट्रांसफर कर दोगे, तो एक्स का मान क्या आएगा, माइनस का फाइव बाई टू, यही तो आएगा ना। अब इस एक्स की वैल्यू उठा के यहाँ रख दो, तो p minus five by two की वैल्यू क्या आएगी, आएगी आपकी माइनस फाइव बाई टू का whole cube plus three into minus five by two का whole square plus three into minus five by two plus one. अभी जो वन बाई टू वाला था ना, वैसे ही कुछ कैलकुलेशन होगा। इसको तीन बार मल्टीप्लाई करो, पचम पच्चीस में एक सौ पच्चीस, भाई जब मल्टीप्लाई करोगे तो माइनस फाइव बाई टू करोगे into minus five by two करोगे इंटू तीन बार करोगे ना, तो माइनस माइनस का मल्टीप्लाई प्लस और प्लस माइनस का मल्टीप्लाई माइनस, तो एक तो आंसर माइनस में आएगा, ऊपर ऊपर का मल्टीप्लाई होगा, पाँच का पाँच से करोगे पच्चीस, पच्चीस का पाँच से करोगे वन ट्वेंटी फाइव, तो आएगा वन ट्वेंटी फाइव और नीचे क्या आएगा एट प्लस, चूंकि यहाँ माइनस का अब इस दो बार करना है ना, एक हटा दो, दो बार करो कितना आएगा पच्चीस बटे चार, तो थ्री इंटू पच्चीस बटे चार, ये माइनस का आएगा three into five by two plus one, ये आएगा। थोड़ा सा इसको कैलकुलेट करिए तो आएगा माइनस का one twenty five by eight plus का पच्चीस या पचहत्तर बाई फोर माइनस का पंद्रह बाई टू प्लस वन। अब क्या करेंगे, जैसा कि पहले आपने किया है, एट एलसीएम ले लीजिए, इसमें एट एलसीएम लेंगे, एट को एट से डिवाइड करेंगे, एक बार जाएगा, एक का इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा माइनस का वन ट्वेंटी फाइव, प्लस चार को एट से डिवाइड करो दो बार जाएगा, पचहत्तर को दो से मल्टीप्लाई करोगे एक सौ पचास आएगा, माइनस दो को डिवाइड करो आठ से चार बार जाएगा, पंद्रह चौको साठ, माइनस का साठ और प्लस का ये आएगा आठ। अब कैलकुलेशन आप करना जानते हैं, ये माइनस माइनस हो जाएगा, कितना आएगा, माइनस का एक सौ पचासी और प्लस का एक सौ अट्ठावन अपान आठ। एक सौ पचासी में से एक सौ अट्ठावन माइनस करो, अट्ठावन दो साठ, साठ बीस अस्सी पच्चीस, कितना आएगा, पच्चीस तो सत्ताईस आएगा ना, आठ सात पंद्रह, पाँच दो सात एक आठ, सत्ताईस आएगा, सत्ताईस आएगा, क्योंकि एक प्लस का है और एक माइनस का है, दोनों को माइनस किया और जो बड़ी संख्या होगी उसका साइन होगा, तो माइनस सत्ताईस बटे आठ। कैलकुलेशन एक बार जरूर चेक कर लीजिएगा, कहीं गलती ना हो रही होगा, ठीक है। देखिए सेकेंड क्वेश्चन क्या कह रहा है, एक बहुपद दिया गया है, एक पॉलिनोमियल गिवन है, x cube minus a x square plus b x minus a, है ना, और इसको किससे डिवाइड करना है, भाग करना है एक्स माइनस ए से, और कह रहे हैं कि इसको डिवाइड करके आप रिमाइंडर निकालिए, शेषफल निकालिए। तरीका क्या होता है, वही पुराना, हमने क्या कहा, जिससे डिवाइड करते हैं उसको जीरो पुट करते हैं, पुटिंग एक्स माइनस ए बराबर zero, x is equal to a, कहाँ पर, इन पॉलिनोमियल, समीकरण नहीं लिख सकते ना, इक्वेशन वन। आप क्या लिखेंगे, बहुपद एक में x माइनस ए बराबर जीरो या x is equal to a रखने पर, ये हिंदी वाले अपना लिखेंगे और इंग्लिश वाले अपना लिखेंगे, ठीक है। रखो उठा के यहाँ पर, तो ये हो जाएगा पी ए, ये क्या आ जाएगा, ए रखोगे ना तो यहाँ पर ए क्यूब आएगा ना, a cube minus a into x को ए रखोगे तो ए स्क्वायर हो जाएगा, प्लस का बी इंटू ए हो जाएगा, माइनस का ए हो जाएगा। देखिए ये ए क्यूब आएगा, इसका नियम आप जानते हैं, मल्टीप्लाई में पावर प्लस हो जाती है, यहाँ पावर वन है, यहाँ पावर टू है, तो ये क्या हो जाएगा, ए की पावर थ्री और plus a b, A B और बी एक ही बात होती है, ये कैंसिल हो जाएगा, तो ये आ जाएगा ए बी माइनस ए। तो ये रिमाइंडर निकालने का तरीका है, ये ध्यान रखिएगा। अगर हमसे कहते कि बताओ ये इसका गुणनखंड है कि नहीं है, फैक्टर है कि नहीं है, तो ये निकला है रिमाइंडर, ये निकला है शेषफल। अगर ये जीरो है तो वो फैक्टर है, नहीं है तो नहीं है। तो यहाँ पर जीरो नहीं है इसलिए इसका फैक्टर नहीं है, अगर पूछते तो हम लिखते, ठीक है, ये तरीका होता है। तो ये क्वेश्चन नंबर दो हो गया। देखिए थर्ड क्वेश्चन क्या कह रहा है, ये दिया है p x three x cube plus seven x, और ये कह रहा है कि बताओ कि ये जो सेवन प्लस थ्री एक्स है ना, वो इसका फैक्टर है कि नहीं है, गुणनखंड है कि नहीं है। क्या तरीका होता है, वही तरीका, आप सेवन प्लस थ्री एक्स को क्या करेंगे, जिससे डिवाइड करें उसको जीरो करेंगे, यहाँ से एक्स का मान क्या निकलेगा, थ्री एक्स बराबर आएगा माइनस सेवन, एक्स का मान आएगा माइनस सेवन अपान थ्री। यही तरीका है ना, इसको उठा के यहाँ रख दो, तो p minus seven upon three क्या होगा, लैंग्वेज आप लिख लेंगे सब में, ठीक है, three into minus seven upon three का whole cube plus seven into minus seven upon three. खोलिए इसको, थ्री इंटू ये तीन बार मल्टीप्लाई होगा ना, तो एक तो वैल्यू निगेटिव आएगी, है ना, और होल क्यूब करोगे तो कितना आएगा, हमको लगता है होल स्क्वायर तो नहीं लिखा हुआ है, या नोट करने में शायद कुछ गलती हो गई हो, शायद ये होल स्क्वायर है, मैं इसको होल स्क्वायर कर लेता हूँ, ठीक है, शायद ये गलती हो गई हमको नोट करने में, तो ये होल स्क्वायर है, ठीक है, किताब सामने है नहीं तो शायद ये होल स्क्वायर है। तो ये हो जाएगा आपका प्लस का हो जाएगा फोर्टी नाइन अपान नाइन और माइनस का फोर्टी नाइन अपान थ्री, ये थ्री थ्री जा नाइन हो जाएगा, तो आएगा forty nine upon three minus forty nine upon three बराबर जीरो। ये वैल्यू मिलती क्या है, रिमाइंडर मिलती है ना, तो आप लिख देंगे चूंकि शेषफल जीरो है अतः यह इसका गुणनखंड है। ये मैंने स्क्वायर करके लगाया है, बुक मेरे सामने नहीं है, कुछ कुछ क्वेश्चन मेरी मेमोरी में था वही नोट कर दिया है, ठीक है, देख लीजिएगा। अगर क्यूब होगा, अगर मान लेते हैं क्यूब होगा तो यहाँ पर क्या आएगा, three into minus seven upon three का होल क्यूब हो जाएगा और ये माइनस का फोर्टी नाइन अपान थ्री हो जाएगा, तो ये जीरो नहीं आएगा, कैलकुलेट करोगे तो ये फैक्टर नहीं होगा, ठीक है, दोनों में से देख लेना जो भी हो। तो ये आपका EXERCISE 2.3 का कंसेप्ट है। इसके बाद नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट एक्सरसाइज, तब तक नमस्कार एंड खुश रहिए।